नमस्कार डिफेंस एस्पिरेंट्स, क्या भारतीय थल सेना का एक अफसर इंडिया की intelligence agency research and analysis wing या रॉ ज्वाइन कर सकता है? क्या फौजियों का कोई कोटा होता है, फौजी अफसरों का कोई कोटा होता है रॉ में? क्या रिसर्च एंड एनालिसिस विंग में सिर्फ आर्म्ड फोर्सेस के ही अफसरों को रखा जाता है? इन सारे मुद्दों पे आज मैं अभिनव मेहरोत्रा बात करूंगा। नमस्कार डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। भारत में पहले सिर्फ एक इंटेलिजेंस एजेंसी हुआ करती थी जिसका नाम इंटेलिजेंस ब्यूरो हुआ करता था। वो आज भी एजेंसी है। इंटेलिजेंस ब्यूरो 1887 में बनी थी। एक उपदेश था कि पॉलिटिकली इंटेलिजेंस देती रहे, पॉलिटिकली क्या क्या हो रहा है ये इंटेलिजेंस मिलती रहे। इस मुद्दे के साथ इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी बनी थी। डिफेंस एस्पिरेंट्स, इंटेलिजेंस ब्यूरो जैसे देश आज़ाद हुआ, बहुत सारे ऐसे देश थे, बहुत सारे ऐसे स्टेट्स थे, प्रोविंसेस थे जो भारत के साथ नहीं जुड़ना चाहते थे, जैसे हैदराबाद हो गया, जैसे कुछ नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स थे, जैसे पंजाब था वो अलग खालिस्तान बनाना चाहता था। तो इंटेलिजेंस ब्यूरो ने तब बहुत रोल प्ले किए थे। इंटेलिजेंस ब्यूरो ने भारत को एक स्टेट्स का समूह बनाने के लिए, सारे स्टेट्स को भारत से जोड़ने के लिए बहुत बड़ा रोल इंटेलिजेंस ब्यूरो का था। लेकिन फॉरेन जब भारत आज़ाद हुआ और डेवलपमेंट के पाथ पे था, कुछ फॉरेन कंट्रीज जैसे पाकिस्तान, चाइना भारत की टेरिटरीज पे आंख लगा के बैठे थे। इंटेलिजेंस ब्यूरो फेल हो गया बाहर की इनपुट्स देने में। 1962 इंडो चाइना वॉर, भारत को एक बहुत भारी नुकसान से गुजरना पड़ा और कहा यह जाता है कि इसका एक बहुत बड़ा अहम रीज़न था इंटेलिजेंस फेलियर, आईबी का फेलियर। अब आईबी विद इन the country तो बहुत अच्छा काम कर रही है, बट आउटसाइड the country काम में, आईबी का काम में बहुत सफाई नहीं नजर आई। इसलिए 1968 में इंदिरा गांधी जी ने एक और इंटेलिजेंस एजेंसी बनाई जिसको डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस के अंडर रखा गया। इस एजेंसी का नाम दिया गया research and analysis wing, R and A W. ये रॉ एक साथ नहीं लिखा जाता, आर एंड ए डब्ल्यू लिखा जाता है।
रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का जो मेन फंक्शंस थे वो थे इंटेलिजेंस गैदर करना, फॉरेन कंट्रीज में भारत के खिलाफ अगर कोई साजिश, कोई कोई कॉन्स्पिरेसी प्लान हो रही है तो भारत की गवर्नमेंट को बताना, काउंटर टेररिज्म, टेररिस्ट्स कुछ अटैक प्लान कर रहे हैं तो उससे पहले सही स्टेप ले लेना, उन उन अटैक्स को बचा देना, एंड इंडियन पॉलिसी मेकर्स को सही एडवाइस करना। ये चार मेन उपदेश के साथ रिसर्च एंड एनालिसिस विंग 1968 में बनी। एस्पिरेंट्स, इंटेलिजेंस ब्यूरो को मोर ऑफ पुलिस ऑर्गेनाइजेशन बोला जाता है। इंटेलिजेंस ब्यूरो में आईपीएस रैंक के अधिकारी हैं जो डोमिनेट करते हैं, डिप्टी एसपीज हैं, ये सब लोग इंटेलिजेंस ब्यूरो में हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो में आपको फौज का कोई अफसर बाय एंड लार्ज नहीं मिलेगा। इंटेलिजेंस ब्यूरो में अगर किसी को सर्व करना है तो यूपीएससी के द्वारा सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर एग्जाम, जिसे डीसीआईओ बोलते हैं, deputy central intelligence officer exam, DCIO UPSC का एक एग्जाम होता है जिसके थ्रू आप आईबी डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन रिसर्च एंड एनालिसिस विंग में जो जो हायरिंग होती है वो दो प्रकार से होती है, एक डायरेक्ट हायरिंग, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, एक लैटरल रिक्रूटमेंट। लैटरल रिक्रूटमेंट मतलब भारत की सैंतीस सेंट्रल सिविल सर्विसेज हैं, जैसे आईएएस हो गया, आईपीएस हो गया, बीएसएफ हो गया, सीआरपीएफ हो गया, सीआईएसएफ हो गया। इसमें अगर रिसर्च एंड एनालिसिस विंग को ज़रूरत होती है तो वो सैंतीस सेंट्रल सिविल सर्विसेज में से किसी भी अधिकारी को परमानेंट या डेप्यूटेशन पे ले लेता है, जिसमें आर्म्ड फोर्सेस भी शामिल है। जी हाँ, Indian army, Indian air force, Indian navy भी शामिल है। अगर रिसर्च एंड एनालिसिस विंग को ज़रूरत होगी तो लैटरल हायरिंग के थ्रू वो Indian army, Indian air force, Indian navy के ऑफिसर्स को परमानेंट रिक्रूटमेंट या डेप्यूटेशन पे रख सकता है। वहीं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए जो सिविल सर्विसेज लपसना लाल बहादुर शास्त्री नेशनल एकेडमी जो मसूरी में है, जो आईएएस ऑफिसर्स को, सेंट्रल सर्विसेज को, जो सेंट्रल सर्वेंट्स जो होते हैं, सिविल सर्वेंट्स जो ट्रेनिंग कर रहे हैं, वहां से research and analysis wing direct hiring भी कर सकता है। ज़रूरत पड़ने पे रिसर्च एंड एनालिसिस विंग में पर्टिकुलर स्किल सेट के लोगों को हायर करने के लिए वो कॉलेज भी चले जाते हैं। जी हाँ, बहुत सारे ऐसे RAW Agents हैं जो आज भारत की इस इंटेलिजेंस एजेंसी के हिस्सेदार हैं, जो सिविलियंस हैं, जिनके पास कोई फौजी टैग नहीं लगा, ना वो आईपीएस है, ना वो आईएएस है, ना वो Indian army, Indian air force, Indian navy के ऑफिसर्स हैं, पर उनका स्किल सेट ऐसा है जो रॉ को चाहिए और उनके स्किल सेट से मैच करता है। Aspirants, research and analysis wing आज अगर हम आप सिक्योर्ड हैं, सेफ हैं, तो वो इसलिए है क्योंकि RAW Agents देश भर में काम कर रहे हैं, विदेश विदेशों में बैठे हुए हैं और हमारे देश को, हमारी देश की सरकार को इनपुट्स दे रहे हैं। शायद आपको ना पता हो, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के दो और सब्सिडरीज हैं। एक है स्पेशल फ्रंटियर फोर्सेस और दूसरा है नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ये दो सिस्टर्स हैं रॉ के। तो ये तीन एजेंसीज मिलके आज भारत को सिक्योर कर रही हैं, आज भारत के पैरामीटर्स को सिक्योर कर रही हैं। ये बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स नहीं है, ये इंडियन आर्मी नहीं है, ये इंडियन एयरफोर्स नहीं है, ये रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के टीम मेंबर्स हैं जो पॉलिटिकल कॉन्स्पिरेंसीज, कोई भी साजिश अगर चल रही है भारत के खिलाफ तो इंडियन गवर्नमेंट को, प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस को इन्फॉर्म करते हैं। Aspirants, research and analysis wing का पूरे देश को पहली बार योगदान पता चला था 1971 के युद्ध में। जी, जहां बांग्लादेश को आज़ादी मिली थी, जो बांग्लादेश देश बना था वो भारत की रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के टीम मेंबर्स के काम की वजह से बना था। नो डाउट आर्मी का रोल था, नो डाउट एयरफोर्स का रोल था, नो डाउट नेवी का रोल था, लेकिन ये सब रोल तब स्टार्ट हुआ जब रॉ ने अपना इनपुट दिया। हर देश के पास ऐसी एक सीक्रेट सर्विस एजेंसी है। सीक्रेट सर्विस एजेंसी इसलिए क्योंकि उन एजेंसीज का काम अखबारों में नहीं छापा जा सकता, उन एजेंसीज का काम न्यूज़पेपर्स न्यूज़ में नहीं लगाया जा सकता, वो सीक्रेटली काम कर रहा है। इसीलिए रिसर्च एंड एनालिसिस विंग पे आपको बहुत कम सिलेक्टेड वीडियोस मिलेंगी और होना भी बहुत सिलेक्टेड चाहिए, तभी तो वो सीक्रेट सर्विस एजेंसी है। एस्पिरेंट्स, अगर आप भी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग का एक हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप अपने स्किल सेट को मास्टर करें। हाँ, research and analysis wing lateral hiring के थ्रू फोर्सेस को ज़्यादा प्रेफरेंस देता है, आर्मी को ज़्यादा प्रेफरेंस देता है, एयरफोर्स को ज़्यादा प्रेफरेंस देता है, नेवी को ज़्यादा प्रेफरेंस देता है। लेकिन रिसर्च एंड एनालिसिस विंग में फॉरेन लैंग्वेजेस, जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स हैं, वो भी, उसकी भी ज़रूरत होती है। तो अगर आपके पास स्किल सेट है और आप एक सिविलियन हैं, तब भी आपके chances research and analysis wing join करने के बहुत ज़्यादा बन जाते हैं।
इसी के साथ इजाज़त दीजिए, आशा करता हूं कि ये वीडियो पसंद आई हो। डिफेंस एस्पिरेंट्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं और कमेंट करके कोई जहन में सवाल गूंजता है तो ज़रूर पूछें। कोशिश मेरी रहेगी कि हम लोग आंसर्स दें, लेकिन ये याद रखिएगा कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग ने बहुत बड़े-बड़े मिशंस किए हैं जो शायद अखबारों में नहीं पता, जो शायद न्यूज़ चैनल्स में नहीं आया, जो शायद वीडियोस के द्वारा, मेरे जैसे यूट्यूबर्स के वीडियोस के द्वारा आप तक नहीं पहुंचेगी। But today we are secured because of these agents. इसी बात पे जय हिंद ज़रूर लिखें। Thank you.
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।